हैप्पी चिल्ड्रंस डे आज मैं आपको बच्चों exercise 8.2 comparing quantity class eight NCERT के क्वेश्चन नंबर एट बताऊँगी, ठीक है? इससे पहले वाले क्वेश्चन मैं ऑलरेडी सॉल्व कर चुकी हूँ तो क्वेश्चन पढ़ो क्या है? The price of a TV is rupees thirteen thousand the sale tax charge on it is at the rate of twelve percent find the amount that Vinod will have to pay if he buys it ठीक है? देखो क्या करोगे आप? सबसे पहले प्राइस ऑफ़ टीवी कितना दे रखा है उसने? प्राइस ऑफ़ टीवी आपको यहाँ पे दे रखा है थर्टीन थाउज़ेंड। कितना दे रखा है? थर्टीन थाउज़ेंड। तो यहाँ मैंने लिख दिया इसको थर्टीन थाउज़ेंड, ठीक है? सेल टैक्स कितना दे रखा है? यहाँ पर देखो ट्वेल्व परसेंट, ठीक है? तो ये मैंने लिख दिया यहाँ पर ट्वेल्व परसेंट इसका सेल टैक्स हो गया। अब टैक्स निकालेंगे कैसे? प्राइस कितना दे रखा है हमें? प्राइस लिख दो, थर्टीन थाउज़ेंड है है ना? इनटू टैक्स रेट कितना? ट्वेल्व परसेंट। तो परसेंट लिख रखा है, इसलिए हम क्या करेंगे? अपॉन हंड्रेड, ठीक है? अब ये दोनों ज़ीरो से इन दोनों ज़ीरो को काट दो। अब आप वन थर्टी को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करो तो आपका आंसर कितना आ जाएगा? One thousand five hundred sixty rupees. ये तो आ गया आपका टैक्स। अब हमें क्या पता करना है? अमाउंट पेड बाय विनोद। तो अमाउंट कितना पे किया उसने? पहले तो यहाँ पे हम क्या करेंगे? प्राइस लिखेंगे। प्राइस कितना था? थर्टीन थाउज़ेंड, है ना? थर्टीन थाउज़ेंड प्लस जो हमारा टैक्स निकला one thousand five hundred sixty rupees, ठीक है? इन दोनों को अगर हम ऐड करें तो कितना आ जाएगा? Fourteen thousand five hundred sixty rupees. ये टैक्स वो ये मतलब अमाउंट पेड करेगा अगर वो टीवी खरीदना चाहता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है please please like share subscribe करें, फॉलो करना।